Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ 6 कली पेटीकोट drafting, 6 कली का पेटीकोट की drafting और थ्योरी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैं आप मेज़रमेंट लिख लीजिए। देखिए इस तरह से हम सबसे पहले मेज़रमेंट लिख लेंगे कि हमारे जो पेटीकोट का मेज़रमेंट है हमें क्या-क्या मेज़रमेंट चाहिए। तो सबसे पहले देखिए पेटीकोट की पूरी लंबाई, हमें हमारे पेटीकोट की लंबाई ले लेनी है। कमर से लेंथ तक हमारी जितनी भी लंबाई हम ले ले आई है हमारी पेटीकोट की, उसके अंदर हम 2 इंच प्लस कर देंगे। 2 इंच हम मार्जिन का प्लस करेंगे ताकि नीचे जो हमारा घेरा रहेगा उसमें हम फोल्ड करेंगे। तो यहाँ हमारे पेटीकोट की पूरी लंबाई 36 इंच है, तो हम इसमें 2 इंच और प्लस कर लेंगे। तो हमारी जो पेटीकोट की पूरी लंबाई हम निशान लगाएंगे वो 38 इंच पर लगाएंगे। इसके बाद हमारी कमर है 32 इंच। इसके बाद हमारी कमर पट्टी की लंबाई, देखिए यहाँ पर हमें जो कमर पट्टी चीन ऊपर जो हम नाड़ी बांधते हैं वो हिस्सा हमें अलग से अटैच करना है। तो वो हमारी कमर पट्टी की लंबाई यहाँ कितनी है, 36 इंच। और कमर पट्टी की चौड़ाई हमें लंबाई उसे 36 इंच रखनी है और उसकी जो चौड़ाई हम रखेंगे 2.5 इंच, हमें 2.5 इंच उसकी चौड़ाई रखनी है। इसके बाद आप देखिए कमर पट कली की कमर निकालने का फॉर्मूला। इसके बाद देखिए आप यहाँ है कली की कमर निकालने का फॉर्मूला। देखिए अब हमारी टोटल जो कमर है 32 इंच है, पर हम यहाँ 6 कली वाला पेटीकोट बना रहे हैं। तो इसके लिए हमें यहाँ कमर पट्टी जो हमारी कली की साइज़ है वो निकालनी पड़ेगी कि हमारी एक कली की कमर कितनी होगी। तो उसके लिए यहाँ एक फार्मूला है, आप इसे नोट कर लीजिए। देखिए कमर पट्टी का साइज़ प्लस 6 इंच मार्जिन, हमें हमारी कमर पट्टी का साइज़ लेना है। जैसे हमारे यहाँ कमर कितनी है, कमर पट्टी जो है हमारी 36 इंच है। हमारी जो कमर पट्टी 36 इंच है उसके अंदर हम 6 इंच प्लस कर लेंगे, हमारा सिलाई मार्जिन होगा। कमर पट्टी हम बिल्कुल बराबर नहीं लेते हैं, जो हमारा कमर का साइज होता है ऊपर का वो ढीला रहेगा थोड़ा सा, तो इसीलिए हमें कमर पट्टी की साइज में प्लस 6 इंच प्लस कर लेना है। हमारे हर कोई भी आपका साइज हो उसके अंदर आप यहाँ पर 6 इंच मार्जिन का प्लस कर लीजिए। अब इसके बाद देखिए यहाँ हम बना रहे हैं 6 कली का पेटीकोट। तो हमारा ये जो भी कमर पट्टी, हमारा यहाँ पर कमर पट्टी का साइज़ है 36 इंच और हमारा जो यहाँ पर हम प्लस करेंगे सिलाई मार्जिन वो है 6 इंच। तो हम वहाँ पर इन दोनों को जोड़ लेंगे तो हमारा आ जाएगा 42 इंच। अब इस 42 इंच में हम यहाँ पर 6 का भाग देंगे। अब आप सोचेंगे कि ये 6 का भाग मैं क्यों दे रही हूँ, तो देखिए हम यहाँ पर 6 कली का पेटीकोट बना रहे हैं। ऐसे ही अगर हम यहाँ पर 8 कली का पेटीकोट बनाएंगे तो हम फिर उससे 8 से भाग देंगे, लेकिन अभी हम यहाँ बना रहे हैं 6 कली का पेटीकोट तो हम यहाँ पर सिक्स इंच से भाग देंगे। ऐसे ही अगर आप चार कली का यहाँ पेटीकोट बनाएंगे तो आप यहाँ टोटल में चार का भाग दे देंगे। तो देखिए मैं यहाँ छः कली का पेटीकोट का बना रही हूँ, तो यहाँ पर मैं फोर फोर्टी टू हमारा जो टोटल कमर पट्टी का साइज़ है उसमें हम सिक्स का भाग दे देंगे। जो हमारा टोटल कमर पट्टी का साइज़ है फोर्टी टू, उसमें हम छः का छः से उसमें भाग दे देंगे। तो हमारे यहाँ पर देखिए यहाँ पर आ जाएगा सेवन इंच। एक कली की कमर की चौड़ाई हमारी कितनी रहेगी, सेवन इंच। तो देखिए मैं ये हमारी मेथड हो गई कि हमें किस तरह से साइज लेना है, किस तरह से हमारा नाप निकालना। इसके बाद देखिए यहाँ पर मैं आपको ड्राफ्ट से समझाती हूँ। सबसे पहले देखिए ये हमारा कपड़ा है, ये हमारा फोर फोल्ड कपड़ा है। चार भाग में हम कपड़े को फोल्ड करेंगे। किसी भी कपड़े की कटिंग करते हैं तो हम उसे चार भाग में इस तरह से फोल्ड करेंगे और हमें हमेशा ध्यान रखना है कि जो कपड़ा हमारा है उसे हम खड़े भाग में ही फोल्ड करेंगे। इस तरह आड़े भाग में हमें फोल्ड नहीं करना है। तो हम यहाँ चार भाग में कपड़ा सबसे पहले फोल्ड कर लेंगे। उसके बाद ये हमारा बंद भाग है और दूसरी साइड हमारा खुला हुआ भाग है। तो देखिए हम यहाँ इस तरह से निशान लगाएंगे। जो हमारा बंद भाग है वहाँ से हम निशान लगाएंगे। तो हमारी कमर का अभी देखिए हमारी जो ये ऊपर कमर का हमने जो निशान लगाया है वो सेवन इंच पे लगाया है। देखिए यहाँ पर अभी हमारा एक कली की कमर हमने यहाँ निकाली थी तो यहाँ हमारी कितनी आई है, से सेवन इंच। देखिए एक हमने यहाँ एक कली की हमारी कमर की चौड़ाई जो हमने अभी निकाला है वो आया है सेवन इंच। तो हमारे यहाँ पर कमर पर सेवन इंच का निशान लगा देंगे, सेवन इंच का निशान लगा देंगे। वैसे ही हमें एक साइड हमने ये ऊपर की साइड जैसे हमने सेवन इंच का निशान लगाया है वैसे ही हमें यहाँ दूसरी तरफ देखिए इस तरह से नीचे की साइड सेवन इंच का निशान लगा लेना। ये हमारा बंद भाग है और ये वाला हमारा खुला भाग है। अब हमारा कपड़ा चार भाग में फोल्ड है। हमने सेवन इंच का निशान यहाँ लगाना है और एक सेवन इंच का निशान यहाँ लगाना है दूसरे कॉर्नर पर, और इस तरह हमने यहाँ पर इन दोनों को मिला दिया है। अब ये जो हमारा घेरा है, पेटीकोट का घेरा है ये हमारा, और ये हमारे पेटीकोट की कमर है। अब ये वाला भाग बंद है तो यहाँ से हमें दो कली मिलेगी। ये हमारा जो बंद भाग है वहाँ से हमें दो कली मिलेगी, और जो हमारा खुला हुआ भाग है इस साइड का, इसे हमारा कपड़ा चार भाग में फोल्ड है तो हमें यहाँ पर चार कली मिलेगी। इसके बाद drafting हमारी कंप्लीट हो चुकी है। आप इसे नोट कर लीजिए, इस तरह से ड्राफ्ट बना लीजिए तो आपको ध्यान रहेगा। इसके बाद हमारा छः कली का पेटीकोट की थ्योरी, थ्योरी में सबसे पहले लिखिए, छः कली वाले पेटीकोट बनाने के लिए हमें दो मीटर कपड़ा लगेगा। दो मीटर कपड़े में हमारा आसानी से छः कली वाला पेटीकोट बन जाता है, लेकिन अगर ज़्यादा ही हेवी साइज हो तो हमें सवा दो या ढाई इंच मीटर कपड़ा लग सकता है, वरना दो मीटर कपड़े में हमें आसानी से हमारा पेटीकोट बन जाएगा। इसके बाद सबसे पहले हम कपड़े से हमारी कमर पट्टी ढाई इंच चौड़ी पट्टी निकाल लेंगे। हमें जो हमारी कमर का लंबाई है उतनी पट्टी हमें अलग से निकाल लेनी है। हमारे कमर पट्टी का जो कपड़ा है वो अलग से हम निकाल लेंगे पहले। इसके बाद हम कपड़े को चार भाग में फोल्ड करेंगे। कपड़े को हम चार भाग में इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। इसके बाद हमारी जो लंबाई है उसमें दो इंच प्लस कर कर लंबाई का निशान लगा देंगे। हमारी जो भी टोटल लंबाई है उसमें हम दो इंच मार्जिन को प्लस कर लेंगे और फिर यहाँ पर लंबाई पर निशान लगाएंगे। इसके बाद हमारी कमर सात इंच पर निशान लगा, जितनी भी आपकी कमर आ रही है उस पर निशान लगा देंगे। इसके बाद हम दो, इससे जो हम निशान लगाएंगे उससे दो कली हमें सेंटर से और चार कली कॉर्नर से मिलेगी। देखिए इस तरह से हमारा जो बंद भाग है वहाँ से हमें दो कली और जो ये हमारी खुली हुई भाग है वहाँ से हमें चार कली मिलेगी। अब हम अपने निशान से कपड़े की कटिंग कर लेंगे। ये थ्योरी है, आप इसे नोट कर लीजिए। बस हमें इतने ही निशान लगाने हैं। इसके बाद हम जहाँ जैसे निशान लगाएं वैसे हम इसे कट कर लेंगे। इसके बाद मैं आपको एक पेपर पर कटिंग करके बताती हूँ कि किस तरह आपको कपड़ा रखना है और कटिंग करनी है, तो आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। देखिए मैं आपको इस पेपर पर कटिंग कर कर बताती हूँ। मान लीजिए ये दो मीटर कपड़ा आप इस तरह से चार भाग में हम फोल्ड कर लेंगे। इसे चार भाग में इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। ये हमारी खुली साइड है और ये हमारी बंद साइड है। अब सबसे पहले हम यहाँ तो आप चौड़ाई में से जो हमारी कमर पट्टी का कपड़ा है अलग निकाल सकती हैं या लंबाई में से भी हम इसे निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर जो हमारी कमर पट्टी की जितनी लंबाई है उतना कपड़ा इसमें से निकाल लूँगी। मान लीजिए यहाँ पर हमने ये हमारा ढाई इंच है, ढाई इंच चौड़ी हमें कमर पट्टी निकालनी है और लंबाई भी हमें थर्टी सिक्स इंच निकालनी है। जितनी भी आपकी लंबाई है वो आप यहाँ पर निकाल लेंगे। तो देखिए मैं यहाँ लंबाई में काट रही हूँ, आप चाहे तो ये चौड़ाई में भी कट कर सकते हैं यदि आपकी कपड़े की लंबाई कम हो तो। देखिए इस तरह से हमें कमर पट्टी हमने निकाल ली है। इस कमर पट्टी को अभी हम साइड में रख देते हैं। इसके बाद हम सबसे पहले हमें हमारी कमर का निशान लगाना है। देखिए इसके बाद हम सबसे पहले हमारी कमर का निशान लगाएंगे। तो जो हमारा बंद भाग है, बंद भाग की तरफ हम इस तरह से निशान लगाएंगे। मैं बस आपको एक नाप बता रही हूँ कि किस तरह से आपको निशान लगाना है। देखिए जैसे हमारा ये हो गया सेवन इंच, अभी हमारी कमर निकल कर आई है सेवन इंच, तो मान लीजिए हमने यहाँ पर सेवन इंच पर निशान लगाया, ये हमारा बंद भाग है। ऐसे ही हमें यहाँ हमने एक इस कॉर्नर पे लगाया है तो हमें एक यहाँ नीचे के कॉर्नर पर निशान लगा लेंगे। देखिए यहाँ भी हमने सेवन इंच का हमारी जितनी भी कमर है आपकी उसका निशान लगा देंगे।
निशान लगाने के बाद हमें इस तरह से इसको ऐसे तिरछा ही मिला देना है। देखिए इस निशान से हम इस निशान को तिरछा मिला, देखिए इस तरह से हम यहाँ पर इसको तिरछा हमने मिला दिया है। बस अभी हम इसको कट कर लेंगे। देखिए इस तरह से ये वाली हमारी बंद भाग है जो हमने यहाँ निशान लगाया है, ऐसे ही हमें इसको कट कर लेना है। बहुत ही आसान है, या सिर्फ हमें दो निशान लगाना है इसके। देखिए इस तरह से ये जो हमारी बंद वाली भाग है यहाँ से हमें दो कली निकलेगी। ये हमारी दो कली हमें मिली है यहाँ से। इसके बाद हमारी जो ये खुली वाली भाग है यहाँ से हमें चार कली मिलेगी। देखिए यहाँ इसको हम अलग कर लेंगे। देखिए ये हमारी बंद वाली भाग साइड से हमें दो कली मिली है। इसके बाद हमारी जो खुली वाली साइड है वहाँ से हमें चार कली मिलेगी। तो हमें इसे अटैच करते समय किस तरह से अटैच करना है, जो हमारी ये बड़ी वाली कली है, जो हमारा बंद भाग है वहाँ से हमें चौड़ी कली मिलेगी और जो खुला भाग है वहाँ से हमें चार कली मिली है, तो इस तरह से छोटी कलियाँ निकलेगी। तो हमारी स्टिच करेंगे जब हम क्या करेंगे कि ये जो बड़ी वाली कली है उनको इस तरह से बीच में रखेंगे और इन दोनों कलियों को हम ऐसे साइड में जोड़ देंगे। देखिए इस तरह से हम इन्हें अटैच करेंगे। देखिए यहाँ पर इस तरह से हम इन छह कलियों को अटैच कर देंगे। तीन कलियों को इस तरह से हम अटैच करेंगे, इस तरह से स्टिच करते जाएंगे और ऐसे ही हमें ये ऊपर वाले भाग को भी इस कली कलियों में अटैच करना है। इस तरह से हम इन्हें अटैच करते जाएंगे। सब कली जोड़ने के बाद अब हम इसमें बेल्ट लगाएंगे। तो ये बेल्ट भी हमारे कमर पट्टी के हिसाब से ये यहाँ पर हमारा इस तरह से बेल्ट अटैच हो जाएगा और नीचे हम यहाँ पर कपड़े को इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। जो हमारा घेरा रहेगा वहाँ पर हम कपड़े को फोल्ड कर लेंगे। तो ये आपका 6 कली जो पेटीकोट है वो तैयार हो जाएगा।
देखिए मैंने इस तरह से इसको फेविकॉल से अटैच कर दिया है। आपका कुछ इस तरह से ही आपका जो पेटीकोट है वो बनकर आएगा। हमें इस तरह से यहाँ पर बीच में से हमने ये भाग खुला रखेंगे और यहाँ पर हम यहाँ पर नाड़ी के लिए जगह बनाएंगे। I hope आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। Thank you for watching.